हेलो फ्रेंड्स वेलकाम तो आवर यूट्यूब चैनल सक्सेस विद सिदक दोस्तों साड़ा अज़दा टोपिक है प्रैक्टिस सेट नंबर 16 सो दोस्तों चल दे हैं साड़े अज़दे प्रैक्टिस सेट थे बट वीडियो स्टार्ट करें तो पहला जेकर तुसी हुन तक साड़े यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं की ता तैनू सब्सक्राइब कर लो ता जो तो नू ओन वाले सारे वीडियो दा करना ताकिस अनू मोटिवेशन मिलदा रहे और असी थ्वाड़े लई नवी नवी वीडियो लेके ओन दे रही है तो दोस्तों चल दे हैं साड़ी अज़दी वीडियो ते जिदे विस साड़ा पहला कोश्चन है Q1. जदू गोडा माइन्स आर फेमस फोर Q2 दे विच पुछिया गया है कि जदू गोडा माइन्स हेट लिख्या विच ओं किदे लई फेमस हन A. गोल्ड दिपोजिट B. आइरन ओर C. मीका दिपोजिट D. यूरेनियम दिपोजिट दोस्तों जगादु गोड़ा माइन्स हैं इंडिया दे चारखंण स्टेट दे विछ जुचुएटिद हैं और दोस्तों और युरेनियू माइन्स दे लई फेमस हैं जादु गोडा माइन्स आर फेमस फोर उरेनियम डिपोजिट और दोस्तों चार्खंड दे चीफ मिनिस्टर हन हेमंत सोरेन और दोस्तों चार्खंड दे गौवर्नर हन दरोपदी मुर्मू दोस्तों कोस्टों दे विच पुछया गया है कि इंडियन कोस्टिचूशन दे किस शेडूल दे विच एंटी डिफेक्शन ला दितता होया है दोस्तों चार्खंड दितिया हन फर्स्ट इज सेकिंड शेडूल सेकिंड इज टैंथ शेडूल थर्ड इज थर्ड शेडूल और फॉर्थ इज फॉर्थ शेडूल दोस्तों जो एंटी डिफेक्शन ला है इंडियन कोस्टिचूशन दे टैंथ शेडूल दे विच दितता ह और दोस्तो 10th schedule नूँ popularly anti-refaction लावी कहा जानदा है और 10th schedule नूँ 52nd constitutional amendment act 1985 द्वारा एड किता गया सिगा So question the right answer है B 10th schedule Question number 3 The second battle of train was found between question दे विच पुछया गया है कि train दा दुज्जा युद हेट लिख्या विचों किदे विचकार होया सिगा A. Alexander and Porus B. Jai Chand and Muhammad Gori C. Akbar and Hemu and D. Muhammad Gori and Prithvi Raj Chohan So question the right answer है D. Muhammad Gori and Prithvi Raj Chohan D. Muhammad Gori and Prithvi Raj Chohan दे जित होया है D. Muhammad Gori दे जित होया सिगा Question number 4 Plants that grow in saline water are called Question दे विच पुछया गया है कि ओ plant जो की saline water दे विच उगदे हन उनानू की क्या जानदा है A. Halophytes B. Hydrophytes C. Mesophytes and D. Thelophytes D. दोस्तों जो plants saline water दे विच उगदे हन उनानू Halophytes के हा जानदा है So question दा राइट अंसर है A. Halophytes Question number 5 MS nurseman who passed away recently was a famous Question विच पुछया गया है कि MS nurseman जिना दी होने recently death होई है ओह कौन सन? A. Dr. B. Mathematician C. Musician and D. Scientist D. दोस्तों MS nurseman जिना नू नर्सिमन सशादरी Theorem दे विच जाने जानदा है एक famous mathematician सन? So question दा राइट अंसर है B. MS nurseman who passed away recently was a famous mathematician MS nurseman known for nurseman सशादरी Theorem and MS nurseman was the only Indian to receive the King Faisal International Prize in the field of science जो MS nurseman हन दोस्तों और इकलोते इंडियन हन जिना ने King Faisal International Prize Science दे फिल्ड विच जित्या है Question 6 Consider the following statement Number 1 The legislative council of a state in India can be larger in size than half of the legislative assembly of that particular state option one कहा गया है कि जो किसी state दी legislative council हन दी है उदा size जो है half हन दा है legislative assembly दा दोस्तों रौंग है कि जो maximum strength हन दी है legislative council दी हाँ हन दी है one third of the total strength of the legislative assembly और दोस्तों जो minimum strength हन दी है दी है 40 So option one wrong होगी Number two The governor of a state nominate the chairman of legislative council of that particular state Dostom option two केंदी है जो governor होंदा है state दा वो nominate करदा है chairman नू legislative council दे Dostom अभी गल्त है क्योंकि जो legislative council दा chairman होंदा है वो elect किता जानदा है जो legislative council दे member होंदे हैं उना द्वारा आपने विच्चों So option two भी wrong होगी So अनुप उच्चिया गया है Which of the statement given above is correct वो उपरोक्त विच्चों केडी statement सही है दोनो statement ही गल्त हन So right answer होगे D Neither one nor two Question number seven Prime Minister Narendra Modi has released the eighth installment of PM किसान सम्मान निधी It was launching दोस्तों question विच पुच्चिया गया है कि PM किसान सम्मान निधी जो scheme है केड़े साल दे विच लौँच किती गई सी दोस्तों PM किसान सम्मान निधी स्कीम सन 2019 दे विच लौँच किती गई सी So question दे थे right answer है C 2019 Question number eight विच गुरू रोट आदी गरंथ आदी गरंथ रचना केड़े गुरु ने किती सी गी A. गुरू हर गोबिन जी B. गुरू गोबिन सिंग जी C. गुरू अंगत देव जी D. गुरू अरजन देव जी दोस्तों आदी गरंथ रचना गुरू अरजन देव जी ने किती सी गी So question दा right answer है D. गुरू अरजन देव जी Question number 10 कोडार मनना is related to which of the following sports दोस्तों question वीच पुछिया गया है कि कोडार मनना हेट लिख्या विच्चों केडे sport देनार related हन A. chess, B. badminton, C. weightlifting and D. cricket दोस्तों जो कोडार मनना हन और related हन weightlifting देनार कोडार मनना एक weightlifter हन So question दा right answer है C. weightlifting Question number 11 For what purpose the stand-up India scheme has been launched ओ केडा purpose है जीदे लई Stand-up India scheme नो launch किता गया है A. to promote entrepreneurship among SC-ST B. to promote entrepreneurship among rural youth C. to promote entrepreneurship among women D. to promote entrepreneurship among SC-ST And women Who wrote दिल्ली दियां गलियां Question दे विच पुच्छे गया है कि दिल्ली दियां गलियां दी रचना For sourcing the immunization short at the best price दोस्तों question दोस्तों question पुच्छे गया है कि इंडिया दी वो केडी स्टेट है जिसने कोवेक्स अलाइंस नू जुआइन किता है पंजाब जुआइन दा गलोबल कोवेक्स अलाइंस फोर सोर्सिंग दा इम्मुनाइजेशन शोर्ट एड़ बेस्ट प्राइस कोईश्टन नमबर फोर्टीन इन विच ओफ दा फॉलोइंग स्टेट्स काक्तिय थर्मर प्लाइट इस लोकेटिड कोईश्टन जो पुछे गया है कि काक्तिय थर्मल प्लाइट हेट लिख्यां विच ओँ केड़ी स्टेट दे विच लोकेटिड है ओप्शन ए अंधरा प्रदेश बी तेलंगाना सी करनाटका एड़ी तमिलनाडू दोस्तों काक्तिय थर्मल प्लाइट है हम दोस्तों एक कौल बेस प्लाइट है और दोस्तों तेलंगाना दी वरंगल डिश्टिक दे विच लोकेटिड है कोईश्टन नमबर 15 वो फाउंडिड दा इंडियन सिवल लिबर्टी यूनियन इन 1936 कोश्च मिच पुछिया गया है कि इंडियन सिवल लिबर्टी यूनियन यानि की ICLU दी स्थापना उन्नी सो चत्ती दे विच हेट लिखे विच्चों कि सने कीती सीगी A. सुभाष चंदर बोस B. बाल गंगा धर तिलक C. जवारलाल नहरू D. राजिंदर परशाद दोस्तों जवारलाल नहरू फॉर्म दा फर्स्ट हूमन राइट ओर्गनाइजेशन इन इंडिया दा इंडियन सिवल लिबर्टी यूनियन इन बोंबे इन 1936 C. जवारलाल नहरू ने दोस्तों इंडियन सिवल लिबर्टी यूनियन दी स्थापना 1936 दे विच बोंबे दे विच किती सी गी और दोस्तों इंडिया दे विच इट इस फर्स्ट हूमन राइट ओर्गनाजेशन कोश्चन नमबर 16 वट सत्यग्रह वाज हेल्ड एट नागपूर इन 1923 कोश्चन पुछिया गया है कि 1923 दे विच नागपूर विखे हेट लिख्या विच ओं केड़ा सत्यग्रह होया सीगा A. 60 सत्यग्रह है B. इंडिविजुल सत्यग्रह है C. बार्दोली सत्यग्रह है D. फ्लैग सत्यग्रह है दोस्तों सन 1923 दे विच नागपूर विखे चंडा सत्यग्रह है यानि की फ्लैग सत्यग्रह होया सीगा So question दर राइट अंसर होया D. फ्लैग सत्यग्रह वर कंड़क्टीड इन दे शीटी ओ नागपूर इन 1923 Question No. 17 Where did ओरंग जेव डाई ओरंग जेव दी मोत हैट लिखें विच्चों कित्थे होय सीगी दोस्तों चार ओप्शन दितिया हन First is पूने Second is ओरंगाबाद Third is एहमद नगर And fourth is Mumbai D. दोस्तों ओरंग जेव दी मोत एहमद नगर विखे होई सीगी और दोस्तों एहमद नगर जो हैगा महरास्ट्रा दे विच्च So question the right answer है C A. एहमद नगर D. दोस्तों ओरंग जेव दी मोत संस्तारा सो सत दे विच 88 साल दी उमर दे विच एहमद नगर महरास्ट्रा दे विच होई सीगी Question number 18 Who among the following was first Indian woman president to chair the Indian National Congress at Kanpur session of 1925 Question विच पुच्छया गया है की हेट लिखें विच्च होई पहली Indian woman president कॉंड सीगी जिनने Indian National Congress दे कानपूर session दी द्यक्षता किती सीगी दोस्तों चार ओप्शन्स दितिया है First is Srozni Naidu Second is Annie Besant Third is Nelly Sen Gupta And fourth is Indra Gandhi D. दोस्तों question the right answer है A Srozni Naidu Srozni Naidu presided the Indian National Congress at Kanpur session in 1925 So question the right answer है A Question number 19 When is World Agri Tourism Day observed World Agri Tourism Day कदो मनाया जान्दा है A. 16th मई B. 15th मई C. 17th मई And E. 18th मई D. दोस्तों World Agri Tourism Day observe कीता जान्दा है 16 मईनू So question the right answer है A World Agri Tourism Day observed on 16th मई Question number 20 Martyr Day is marked on Martyr Day कदो मनाया जान्दा है A. 1st January B. 15th January C. 30th January And E. 9 January D. दोस्तों Martyr Day हर साल T January नू मनाया जान्दा है और दोस्तों इसनू मनाया जान्दा कारण है गा कीस दिन दोस्तों अचार की साथ जान्दा आग जान्दा है जेकर्थ हो नुसादा प्रयास चंगा लगया तब प्लीज वीडियो नुँ जुरूर लाइक करना और चैनल नुँ सब्सक्राइब करना ना पुलना तो दोस्तों मिल दे हैं सब दिन नवी वीडियो देना आल थैंक यू फ्रेंट थैंक यू फर वाचिंग आवर वीडियो